हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बख टू मैं चैनल आज हम बनाएंगे राइस क्रिस्पी बाइट को कि हमारे दिवाले सेरीज की पांचवी रैस्पी और बहुत ही टेश्टी रैस्पी है इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत टेश्टी और क्रंची यह बनती है इसको कोई भी शेप दे सकते हैं बहुत ही कुरकुरी है यह सो इस दिवाली इसको जरूर बनाएं क्योंकि अभी भाय दू जा रहा है तो इसके ओपर आप इसको बना करके इसको सब कर सकते हो सो देखते हैं चली इसको कैसे बनाते है मैंने दो कप चावल है जाब इसमें मोटे वाले हो बास्मधी राइस के जरूत नहीं है या कोई पटले राइस नहीं चाहिए जितने मोटे राइस होंगे उतना अच्छे यह बने इसको अच्छे दो लें बहुत गंदय होते हैं प्रॉप कर लें अब हम एक दिन दक सूखाना है दूप में दूप हो गेक कनदे होते है इसको दूपर डॉल शक में咔र पड़े को पर डाल दिया थाकि अच्छे से सूख सके चलिए देखते हमें इसको बनाने के लिए और क्या क्या चाहिए मैंने 2 कप चावल लिया है थोड़ी सी चन्ने की डाल उरत की वाइट डाल और चने जो कि बिना चिलके के होंगे मिख्सी के जार में मैंने चावल को डाल दिया है इसका बिलिकुल हमें फाины प्uyulan करना है म basin मोटा नहागा यहें चावल नहीं हुआ थोड़ा तो ही रहता है पैड कोशिच करने कि जितना ही पतला हो सकें मैने 5 छलनी में डाल दिया है इसको चान लेंगे जो भी मोटे चुकड़े बचे होंगे वह अलग से निकाल देंगे उसको द्वारा से पीशकर काम में ला सकते हैं इस तरीके से अच्छे से चान लीजिए अब चाबल हमारा पाउडर मिल गया है बिलकुल अब जो दाले लेनी है मैजरमेंट जख सकते हैं मैंने चमच लिया कोई भी चमच बना लीजिए यह एक चमच और रासा चमच और यह मैंने चने की दाल ली है इस तरीके से उड़ा तो चने की दाल दोनों को डालने विकुल से मैजरमेंट में जो भी स्पून यह काटोरी आप लें उसको सेम रखे यह एक चमच और एक चमच हमने लिए रोस्ट चना यानि कि देड़ चमच मूंग की दाल देड़ चमच चने की दाल और एक चमच यह रोस्ट वाला अब इन तीजों को अच्छे से रोस्ट ड्राई रोस्ट कर लें जब चाक चीजी खुश्बू ना जाए बस जलने ना पाएंगे यह कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है आप देख सकते हो इस तरीके से यह अच्छे से रोस्ट कर लें तक जितने अच्छे से बुनेंगे उतनी बढ़िया हमारा यह नाश्टा बनेगा जो कि हम चावल और डाल की हल्प से बना रहे हैं इस दिवाली के खास मौके पार अब बिल्कुल इसे बढ़िया से खुश्बू आने लगी है इसको चलाते चलाते मैंने बढ़िया से बना लिया है और बस इसको अब निकाल करके हमें ठेंडा करना है जब तक यह बिल्कुल ठेंडा ना हो जा हमें इसको पीसना नहीं है उसके बाद ही हमें इसको पीसना है अभी बिल्कुल रेडी हो गया है, चलिए इसको अब एक प्लेट में निकाल देते हैं, देखिए इसको मैंने निकाल दिया है, और अब हमें इसका भी फाइन पाउडर ही करना है, उसमें भी कोई भी गाटे ना रह जाए, इस तरीके से मिक्सी में डाले, इसमें और कुछ भी करना है, बस सिम्पल ही जो दाल हमें फ्राई कीती ही वो डाले और इसको अच्छा सा एक फाइन पाउडर बना ले बिल्कुल इस तरीके, एकदम से फाइन पाउडर बन गया है, इसको भी बिलेकर हमें चानना है, तो कि छोड़े चोड़े चोड़े कुछ रह चाते है, बिन काम आजाएगा, देखिए अच्छे से चान लिया है मैंने, जो भी इसमें मोटा पाट था वो निकल कर अलग हो गया है, और ये बिल्कुल रेडी पाउडर हो गया है, अब हमें इसमें मिक्स करना है, थोड़े से मसाले जैसे कलोंजी, कलोंजी मैंने चोटी चमच लिया है, बहुत थोड़ी सी, और नमक हमारे स्वात के अनुसार, और इसमें मैंने देशी ही गई उसकिया है, एक चमच, आप चाओं तो बटर भी डाल सकते हो, इससे बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, बिल्कुल भी टाइट रहेगा, उसको अच्छे से मिला दीजिए, ताकि हमारा जो जो हम पाउडर बना रहे है, इसका बिल्कुल अच्छे से बन जाए, इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए, जितना अच्छा हमारा ये जो डो रेडी हो जाएगा, उतने ही अच्छे हमारा ये नाश्ता बनेगा, इसको अच्छे से मिलाते जाए, और एक पर चेक करने, अग बिल्कुल कड़ाई में तूट जाएंगे तो आप एक चमास से ज्यादा बटर यागी का यूज ना करें अब देखे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं गीला ना हो जाएं इतना जरूर तो एक बढ़िया से आजए से माटा गोंते हैं उसी आप से हमने देखे बना लिया है इतना हमारा रेडी हो चुका है इसको साइड से रखते हैं कम से कम 20 मिट के लिए क्योंकि इसमें और हमें इसमें जो हमने जो दो रेडी किया था उसके दो पीस में इसमें डाल दिये और अब तेल गरम करें और जो शेप आपको समझ आए वैसी डाल दें कोई भी रख शेप बना सकते हो क्योंकि जब इसको अब निकालेंगे तो छोट-छोटे पीस में आप भी हो जाएग अच्छे से फ्राइड करना है बसी जलेना इसका ध्यान रखे और अच्छे रह सकते हैं आप देख सकते हो कितना बढ़ी है अब मैंने दूसरा जो दूसरी बार कुछ नया शेप देने कोशिश की जैसे कुछ राउंड अगर आप से राउंड बन जाता है तो ठीक है नहीं तो अब लंगे बढ espi बना सकते हो टेस्ट खाने में बहुत ही है बहुत कुरकुणवाए आप जो सीफ से आब आराम से बना सकते हो बना लीजिए शुक्नवक्की इसकं टेस्ट वही रायेगा और यह खाने में आपको जवर्धस फ्लेवर देगा वियंकि को इसमें आपने इसको पेश करोगे तो सच में उसको बहुत पसंद आएगा ये लीजिए हमारा जो नास्ता है चावल का बिलकुल रेडियो गया है इस तदिके से आप बनाएंगे तो जो भी ये खाएगा वो आपकी तारीफ जरूर करेगा तो इस दिवाली में इस सीरिज में अगर आपको इस पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दे और कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इस रेडियो कैसी लगी और आपने इसको दिवाली भी बनाया या नहीं तो दोस्तों देखते रहें मेरे चैनल को लाइक करना बिलकुल लग बोलें सब्सक्राइब करने चैनल को अगर आप चैनल पर नहीं हो और इस तरीके के अच्छे ची रेस्पीस देखने के लिए मेरे चैनल पर जरूर आए थैंक्यू सो मच फ्रेंड्स